हेलो बच्चों, good morning, welcome to nursery online class. बेटा आज आप लोगों की कौन सी एक्टिविटी होने वाली है? RABBIT वाली। ठीक है, आपको दो दिन पहले ही रिक्वायरमेंट बता दिया गया था और सभी को ये एनवलप मिला हुआ है। ठीक है, तो सभी बच्चे इस एनवलप को खोलेंगे और उसमें से एक वाइट शीट निकालेंगे। कोई सी भी आप वाइट शीट निकालना। वाइट शीट के साथ आपको पिंक पेपर और वाइट पेपर, ठीक है, सब साथ में ही निकालना है आपको। और देखिए ग्लू निकालना है और क्या निकालना है इसमें से हमको स्टिक निकालनी है। ठीक है, अब इसको हम साइड में रख देंगे। इसमें हमने लिया ये वाइट पेपर। सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या डालना है बच्चों, डेट डालनी है। देखो आपकी सबकी कॉपी में लिखा है टैगोर एक्टिविटी, अपना नाम लिखना है यहाँ पे, फिर क्लास nursery और यहाँ पे डेट। और डेट क्या है हमारी, थर्टीन डैश। सभी बच्चे अपने आप से ही डेट डालेंगे। ठीक है, इलेवन डैश और two thousand twenty one. Okay, अब सभी बच्चों ने ये एक्टिविटी अपनी निकाल ली। अब देखेंगे सभी पेरेंट्स, देखिए अपने आपने बच्चों के एनवलप में से पिंक पेपर निकाला होगा। इसको ऐसे करके आपको फोल्ड करना है, क्योंकि हमें RABBIT के क्या बनाने हैं, ऊपर वाले टू ईयर बनाने हैं। ठीक है, फिर बाद में हम स्टिक लगाएंगे, पहले हम इनकी कटिंग कर लेते हैं। देखेंगे अब मैं इसको पेंसिल से क्या करूँगी, ड्रॉ करूँगी। देखिए यहाँ पर ऐसे रखेंगे पेंसिल को और इसको ऐसे करके ड्रॉ कर देंगे। थोड़ा ईयर आपको बड़ा बनाना है। अब बच्चा तो बना नहीं पाएगा, तो आप ही को तो बनाना पड़ेगा बच्चों की एक्टिविटी के लिए। ये बन गया। अब इसकी हम क्या कर लेंगे, कट। ये देखिए दो ईयर कट गए इसके। ठीक है, अब इसमें वाइट पेपर भी दिया है आपको। अब वाइट पेपर को फोल्ड करेंगे। अब इसमें दो छोटे ईयर बनाए, इनको साइड करेंगे, यहाँ पर पेंसिल रखेंगे ऐसा करके। ठीक है, मैं आपको ड्रॉ करके भी बता रही हूँ जिससे कि आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये अब मैं इसको कट करूँगी।
ये हुआ दो ईयर कट हुए हैं। तो फालतू पेपर्स को हम साइड कर रख देंगे। अब इनमें हम पहले इसको पेस्ट करवा लेंगे बच्चों से, ठीक है। पहले इनको पेपर में, आपके पास ये फेविकॉल दिया है ना, इसमें आप चलो बाद में करवाएँगे, पहले हम स्टिक लगाते हैं। ये देखिए, ये रही स्टिक, इसमें से आप स्टिक निकालोगे, आपको इसमें से कितनी स्टिक निकालनी है, थ्री स्टिक निकालनी है ओनली, ठीक है। बाकी के अब हम बाद में जो एक्टिविटी कराएँगे उसके काम में आ जाएगी। हमने स्टिक में फेविकॉल लगाएँगे, ये देखिए, ये देखिए लगा दिया। जा अच्छे से लगाएँगे जिससे कि इस, ये हमारा चिपक जाए, ऐसा करके। ये देखिए बीचों बीच हमने ये स्टिक को ऐसा करके लगा दिया। थोड़ी देर पुश करेंगे जिससे कि चिप। बेटा सॉरी, पहले हमको ना ये दो स्टिक ऐसे वाली लगानी है, बाय मिस्टेक मुझसे गलती हो गई है। आप इसमें थोड़ा फेविकॉल पहले लगाएँगे। ऐसी बात नहीं है कि मैम से गलतियां नहीं होती बेटा, मैम से भी गलतियां होती हैं। ये देखिए, एक आपको ऐसे करके लगानी है, ठीक है। ये देखो, और एक और लगानी है ऐसा ट्रायंगल शेप में, है ना। वी बनाते हैं, we for van, आपको we for van की जैसे लगानी है, ठीक है। मैम से गलती हो गई थोड़ी सी, ये हमारा हो गया we for one बन गया। अब जो स्टिक हमने ऊपर लगाई थी उसको इसमें पेस्ट कर देंगे। इसमें थोड़ा सा फेविकॉल और लगाएँगे, ये देखिए ऐसा करके। अब इसको हमने इसमें पेस्ट कर दिया, हो गया। अब इसमें हमको देखिए ये वाला जो पिंक पेपर है, ये वाला पिंक पेपर, दोनों पिंक पेपर हमको इसके बीच में लगाना है ऐसे करके सेंटर में, ये करके, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या लगवाएंगे, फेविकॉल लगाएंगे। ऐसा करके, ये देखिए लग गया। ये देखिए एक इसका ईयर चिपका दिया हमने RABBIT का, अब एक और ईयर चिपकाएंगे इधर। देखिए मैंने फेविकॉल लगाया, अब इसको इसको पेस्ट कर देंगे उल्टा करके, ऐसा करके। जी देखिए हो गया। अब इसमें हमने जो वाइट कलर की कटिंग की थी, अब इसको हम इस पर लगाएंगे, ठीक है। अब हम इसमें फेविकॉल लगाएंगे, ठीक है। ये देखिए बहुत सारा सारा नहीं लगाना बेटा आप लोगों को, बस इतना लगाना है जिससे कि वो पेस्ट हो जाए, चिपक जाए। ये देखिए इसके बिल्कुल सेंटर पे ऐसा करके, ठीक है। ये देखो हो गया, ऐसे ये वाला।
ये देखिए, हो गया। ये हमारा बनकर। अब इसमें हमें इसकी टू आइज़ बनानी है छोटी छोटी तो आपके पास देखिए जो वेस्ट पेपर बचा है ना, इसी में से हम टू आइज़ बना सकते हैं। ये देखिए, एक सर्कल बना लेंगे छोटा सा। ये देखिए, ये सर्कल बनाया, अब इसको कट कर लेंगे। इसमें आपको अलग से पेपर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए, मैंने टू आइज़ काटी है है ना? अब इसको देखो ब्लैक मार्क अगर आपके पास ब्लैक मार्कर नहीं है तो क्रियोन्स कलर का आप इस्तेमाल कर सकते हो। ठीक है? ये आप पे ब्लैक पेपर हो थोड़ा सा तो आप ब्लैक पेपर से कट कर लीजिएगा। मेरे पे ब्लैक पेपर नहीं है, इसलिए मैं इसमें मार्कर का यूज़ कर रही हूँ। देखिए, मैंने दोनों पे ब्लैक मार्कर से कर दिया। अब इसमें हम क्या लगाएँगे? फेविकॉल। थोड़ा सा लगाएँगे, ये देखिए, और इसको बीच में यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। ये देखिए, ऐसे करके, ठीक है? आराम से लगाइएगा। आप, अगर आपके पास ब्लैक पेपर है तो आप ब्लैक पेपर का यूज़ करें, नहीं है तो ब्लैक स्केच या ब्लैक क्रियोन्स कलर, कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। अब बीच में आपको इसका मुंह बनाना है, ठीक है? तो आपके पास जो ब्लैक वाइट पेपर था वेस्ट वाला, अब इसका जो यहाँ पे मुंह बनेगा वो हमको इसी पेपर से बना लेंगे। इसमें ज़्यादा पेपर हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब इसको हम बी फॉर बॉल बनाएंगे। ये देखिए, ये यहाँ से लाइन हो रखी है, इसको ऐसा कर देंगे बस, ऐसे और इसको ऐसे, ठीक है? अब इसको हम कट कर देंगे। ये देखिए, मैंने वी शेप में बी फॉर बॉल बनाया है। अब इसमें हम फेविकॉल लगाएंगे थोड़ा थोड़ा। और इसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। आराम से लगाना है ऐसे करके, ठीक है? जी हो गया, ओके। अब इसमें बीच में हम छोटा सा ट्रायंगल बनाएंगे। ये देखिए जी, आपका जो पेपर बचा था ना, इसी से हम ट्रायंगल बना देंगे, ऐसा करके ट्रायंगल हो गया। अब इसको हम कट कर देंगे। अब इसको हम ट्रायंगल को कहाँ लगाना है हमको, यहाँ पे बीचों बीच, बिल्कुल ऐसे करके। तो इसमें भी थोड़ा सा फेविकॉल लगाएंगे जिससे ये चिपक जाए, है ना। ये देखो, और ये हमारा बनकर RABBIT तैयार हो गया। सभी बच्चों देखिए, हो गया सभी का RABBIT तैयार।
अब यहाँ पर अपना नेम लिखेंगे, डेट डालेंगे, सभी बच्चे डेट अपने आप से डालेंगे और पेस्ट अपने आप से करेंगे। किसी को कोई भी कन्फ्यूज़न हो, कोई भी बात हो, मैसेज करके आप मुझसे या बबीता मैम से कॉल करके पूछ लीजिएगा। और ये सभी एक्टिविटी आपको आज सैटरडे को और नहीं चाहता था तो संडे को कंप्लीट करके मंडे को आपको अपने बैग में रख के लानी है। ओके बेटा, bye bye, have a good day.